तो नारायणपुर में जवान नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है। मुठभेड़ में आठ नक्सली ढेर हुए हैं, आठ नक्सलियों के शव बरामद किए गए हैं। मुठभेड़ में एक जवान शहीद हुआ है, दो जवान घायल हुए हैं। अबूझमाड़ में नक्सलियों सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हुई। डी आर जी, एस टी एफ और I T B P का ज्वाइंट ऑपरेशन यहां पर चल रहा है। आपको बता दें कि लगातार इसी मुठभेड़ की खबरें दो दिन से आ रही थी और दो दिनों से ये मुठभेड़ चल रही है और इस मुठभेड़ में आठ नक्सलियों के शव बरामद किए गए हैं। अंकुश, ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता इस वक्त लाइव जुड़ गए हैं। अंकुश, आठ नक्सली ढेर हो गए हैं और इसकी पुष्टि भी कर दी गई है अब ऑफिशियल।
जी हाँ बिल्कुल, और छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग में एक बार फिर से बड़े ऑपरेशन को अंजाम दिया है और ये बड़ा ऑपरेशन जो है संयुक्त टीमों की कार्रवाई के, के कदम से हो पाया है। हम अगर बात करें नारायणपुर जिले की तो जिस तरीके से वहां पर मुठभेड़ हो रही है, अभी भी मुठभेड़ चल रही है, ऐसी भी खबरें हैं और कहा जा रहा है कि दो दिन पहले ही ये संयुक्त ऑपरेशन शुरू किया गया था। इसमें डी आर जी के जवान मौजूद हैं, I T B P के जवान मौजूद हैं, छप्पनवीं वाहिनी के जवान इसमें मौजूद हैं। और अगर हम बात करें तो कांकेर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर और बीजापुर जिले की जो सुरक्षा जवान है उन्होंने संयुक्त रूप से एक बड़ी टीम बनाई थी और बड़ी टीम बनाने के बाद अबूझमाड़ के ओरछा इलाके में दस्तक दी थी। ये अबूझमाड़ का वही इलाका है जो अब तक अनछुआ रहा है और बहुत ज्यादा घनघोर जंगली एरिया इसको कहा जाता है। वहां पर नक्सलियों के होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद से सुरक्षा बलों ने मोर्चा संभाला और वहां पर पहुंचे। दो दिन पहले जब ये सुरक्षा जवान वहां पर पहुंचे तो नक्सलियों की तरफ से फायरिंग शुरू की गई थी। तब इस बात से अंदाजा लगाया गया था कि इस घनघोर जंगली इलाके में नक्सलियों की जो दस्तक है वो पहले ही हो चुकी है। यहाँ पर उनके छुपे होने का ठिकाना हो सकता है। कई ठिकानों को खोजने की वहां पर की कोशिश की गई, लेकिन नक्सलियों की तरफ से जब फायरिंग शुरू की गई तो सुरक्षा वाला सुरक्षा जवानों ने भी मुंहतोड़ जवाब दिया और उस मुंहतोड़ जवाब के दौरान अब तक आठ नक्सलियों के मारे जाने की खबर है। दो जवानों के घायल होने की भी खबर है, जिनको तत्काल प्रभाव से वहां पर इलाज दिया गया है। वो प्राथमिक उपचार के बाद रायपुर रेफर करने की तैयारी जो है की जा रही है और बताया जा रहा है कि हवाई मार्ग से उनको रायपुर लाया जा सकता है। अभी कुछ ही देर पहले छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने भी एक सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है और पोस्ट के माध्यम से आठ नक्सलियों के मारे जाने की खबर उन्होंने भी उसकी जानकारी दी है और कहा है कि दो जवानों को जो उनको घायल हुए हैं उनको एयरलिफ्ट किया जा रहा है। फिलहाल सुरक्षा बलों के लिहाज से अगर देखें या फिर बस्तर के उस इलाके के लिहाज से देखें जो अब तक अनछुआ रहा है, अबूझमाड़ के जंगल वो है और काफी महत्वपूर्ण इलाका वो कह, आ, कहा जाता है। ऐसे में उस जगह पर नक्सलियों से मुठभेड़ एक बड़ी बड़ा कदम जो है वो सुरक्षा बलों का कहा जा सकता है और सुरक्षा बल बलों की एक बड़ी कामयाबी जो है उस इलाके में उनको मिलती हुई दिखाई दी है। शुभम
इसके अलावा खबर है कि एक जवान शहीद भी हुआ है, इस इसको लेकर भी क्या जानकारी?
अंकुश?
देखिए शुभम, जो मुठभेड़ की अगर हम बात करें तो दो दिन पहले से ही ये मुठभेड़ चल रही है और अब तक आठ नक्सलियों के मारे जाने की खबर जो है वो आ रही है। एक सुरक्षा जवान के पहले घायल होने की खबर आई थी, लेकिन जिनकी संख्या बढ़कर अब दो हो गई है। सुरक्षा जवानों में से किसी की शहादत हुई है ऐसी खबर की पुष्टि अभी तक नहीं हुई है। हालांकि जब अब चूंकि दूर दराज का एरिया है, नेटवर्क उस क्षेत्र में बहुत ज्यादा नहीं है, रास्तों की अगर बात करें तो पहुंच मार्ग उस इलाके में नहीं है, केवल पैदल चलकर ही वहां तक पहुंचा जा सकता है। कोई भी सड़क ऐसी नहीं है जहां बाइक या अन्य वाहनों से पहुंचा जा सके। तो जब तक वहां से सुरक्षा जवान बाहर नहीं निकलते, जब तक वो जिला मुख्यालय नहीं पहुंचते, तब तक तमाम खबरों को लेकर सिर्फ कयास ही कहे जा सकते हैं और एक जवान की शहादत की खबर की अभी तक पुष्टि नहीं हुई है। हालांकि जब तक बा, बाकी के जो घायल जवान हैं उनको जब तक जिला मुख्यालय और जिला मुख्यालय से रायपुर रेफर नहीं किया जाता जा सकता जाता जब तक उनसे बातचीत नहीं होती तब तक कुछ भी कह पाना थोड़ा सा जल्दबाजी होगी। फिलहाल मुठभेड़ अभी भी रुक रुक कर जारी है, रुक रुक कर फायरिंग की खबरें वहां से आ रही हैं और सूत्रों के हवाले से जो खबरें मिल रही थी कि आठ नक्सली को मार गिराने में सफलता हासिल हुई है, वो खबर पर अब कहीं ना कहीं मोहर लगती हुई दिखाई दे रही है। और जिस तरीके से छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का जो सोशल मीडिया पर पोस्ट आया है, उससे भी कहीं ना कहीं अब इस खबर पर पुष्टि लगती हुई दिखाई दे पुष्टि लगती हुई पुष्ट होती हुई खबर दिखाई दे रही है।
ठीक है, इसके अलावा जो लाल आतंक पर प्रहार छत्तीसगढ़ में किया जा रहा है, हम देख रहे हैं लगे विष्णुदेव साय मुख्यमंत्री जब से बने हैं लोकसभा चुनाव से पहले से ही आ, देख रहे हैं अंकुश के लगातार एक के बाद एक एक्शन हो रहे हैं। बारह नक्सली ढेर होते हैं, कभी उनतीस नक्सली ढेर होते हैं, कभी पंद्रह नक्सली ढेर होते हैं और एक के बाद एक नक्सलियों पर लाल आतंक का प्रहार किया जा रहा है। एक बार दिखाते थे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने ट्वीट किया है, क्या कुछ कहा है इस एक्स पोस्ट पर देखिए। उन्होंने कहा कि नारायणपुर के ओरछा थाने के अंतर्गत फरसबेड़ा धुरबेड़ा के बीच सुरक्षा बलों की नक्सलियों के संग मुठभेड़ हुई और आठ नक्सलियों के मारे जाने की खबर है। मुठभेड़ में एस टी एफ के एक जवान के शहीद होने और दो जवानों के घायल होने की दुखद खबर आ रही है। ये एक्स पर पोस्ट किया, उन्होंने लिखा है कि घायल जवानों को तत्काल एयरलिफ्ट करके इलाज के लिए राजधानी रायपुर लाया जा रहा है। ईश्वर से शहीद जवान की आत्मा की शांति और घायल जवानों को जल्द से जल्द स्वस्थ होने की प्रार्थना करता हूं। नक्सलियों के खिलाफ हो रही ये कार्रवाई, नक्सली विचलित हैं इस कार्रवाई से, उनके खात्मे के लिए हमारी सरकार पूरी तरह तत्पर है और जब तक लक्ष्य पूरा नहीं हो जाता हम चुप नहीं बैठेंगे। ये बात कही है छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने। अंकुश, उन्होंने कहा है मुख्यमंत्री ने कि जब तक लक्ष्य पूरा नहीं हो जाता जब तक चुप बैठने वाले नहीं है और लाल आतंक को छत्तीसगढ़ से खत्म करके ही मनाए, छत्तीसगढ़ से खत्म करके दम लिया जाएगा।
देखिए शुभम, छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव से अगर हम विधानसभा चुनाव के पहले से अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी ने जब प्रचार प्रसार अभियान शुरू किया था, जब राष्ट्रीय स्तर के नेता बीजेपी के छत्तीसगढ़ में दौरा कार्यक्रम कर रहे थे, तो उन तमाम दौरे कार्यक्रम में हर एक मंच से छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद को लेकर जरूर बातें होती थी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अगर बात करें तो वो पहले से ही चुनाव के ठीक पहले से या चुनाव के बहुत समय पहले से ही उन्होंने नक्सलवाद पर चोट करना शुरू किया था और हर मंच से उन्होंने एक बात जरूर कही थी कि छत्तीसगढ़ से नक्सलवाद।